गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं आपके सिलेबस का ही चैप्टर Atmospheric Pressure, और इस वीडियो में हम उस चैप्टर को पूरा का पूरा कंप्लीट करेंगे स्टार्ट टू एंड। ठीक है, कोई भी टॉपिक स्किप नहीं करेंगे और जो डायग्राम नेसेसरी हैं वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आपका जो काम है वो ये कि आपको इस वीडियो को पूरा पूरा देखना है और जो भी नोट्स एंड डायग्राम्स मैंने इसमें बताए हैं वो सब आप अपने कॉपी में नोट डाउन कर लो। ठीक है, और कोशिश करो कि अगर आप कलर्स का यूज़ कर सकते हो डायग्राम बनाने के लिए, उसको सही से रिप्रेजेंट करने के लिए, तो वेल एंड गुड, आप कलर्स का यूज़ करो। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और अपना पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं। First heading is air pressure. Okay, air है क्या बेसिकली? अगर कोई पूछे कि हवा क्या है, तो कई सारी गैसेस का जो मिक्सचर है उसको हम कहते हैं एयर। ठीक है, मिक्सचर ऑफ सेवरल गैसेस जो कि एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट हैं। तो ये आप समझ गए कि एयर किसे कहते हैं। Air is a mixture of several gases जो कि एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है। अब सवाल ये आता है कि एयर हम समझ गए कि मिक्सचर ऑफ गैसेस को हम एयर कहते हैं, बट एयर प्रेशर किसे कहते हैं? तो on a unit of area, किसी भी एक यूनिट ऑफ एरिया पर जो वेट एग्जर्ट होता है या जो वेट डाला जाता है हवा के द्वारा बाय द एयर, उसको हम कहते हैं एयर प्रेशर। डेफिनेशन क्या होगी? The weight exerted by air on a unit area of the earth is known as air pressure. और हम किस तरह से इसको एक्सप्रेस करते हैं एयर प्रेशर को, जो हमारा यूनिट है वो है मिली बार। ठीक है, अगर सपोज करिए कि कहीं का प्रेशर है 1034, कितना 1034 तो बस एक नंबर है, तो जब हम लिखेंगे मिली बार तब समझ में आएगा कि हम किसकी बात कर रहे हैं, प्रेशर की बात कर रहे हैं। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। सेकेंड पॉइंट, पहला हो गया हमारा। सेकेंड पॉइंट है atmospheric pressure produces change in the weather. भाई देखो, Atmospheric Pressure में चेंज होता है जिसकी वजह से हवाएँ तेज चलती हैं या धीमे चलती हैं या फिर नहीं चलती हैं, और हवाओं के चलने और ना चलने से वेदर में चेंज आता है। ठीक है, जैसे कि मानसून के जो क्लाउड्स हैं, मानसून की जो हवाएँ हैं वो बादल को लेकर आती हैं। अगर वो हवाएँ नहीं चल रही होती हैं तो क्या होता है, मानसून नहीं आता है या फिर बहुत कम आता है। क्लियर? तो जो Atmospheric Pressure है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, डायरेक्टली ही आप समझिए कि वो वेदर को इफेक्ट करता है, वेदर में चेंज लाता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पर बढ़ते हैं। Third point, winds are caused by air pressure. जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो, अ, एयर प्रेशर है उसकी वजह से हवाएँ चलती हैं। बेसिकली एक रूल है कि जो हवाएं हैं ना वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलती हैं, ठीक है। ये एक रूल है, ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है कि wind always moves from high pressure to low pressure. इसको आप नोट कर लीजिए, ठीक है। तो winds are caused by air pressure. Next point पर चलते हैं, हमारे तीन पॉइंट हो चुके हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा ऑन मैप। अगर हम मैप की बात करें तो हम उस पर किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं प्रेशर को। देखो, एक लाइन है जिसको हम कहते हैं आइसोबार, ठीक है। और आइसोबार लाइन का क्या काम होता है, मैप पर वो सारी की सारी जगह जहाँ पर एक जैसा, जहाँ पर सिमिलर प्रेशर है, उस सारी जगहों को वो एक साथ जोड़ती है, ठीक है। सपोज करो कि यहाँ पर 1000 प्रेशर है, यहाँ पर 1000 प्रेशर है, यहाँ पर 1000 प्रेशर है और यहाँ पर 800 प्रेशर है। तो जो आइसोबार लाइन है वो क्या करेगी, 1000 प्रेशर वाली जो पॉइंट्स हैं उनको आपस में कनेक्ट करेगी। समझ में आ गया आपको? तो आइसोबार का क्या काम है, isobar lines join all places with the same air pressure. समझ में आ गया, जो मैंने आपको यहाँ पर डायग्राम बना के समझाया भी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आपको आइसोबार समझ में आ गया। अब देखें आइसोबार को हम कैसे रीड करते हैं। अगर आइसोबार क्या है, दूर दूर है, एक दूसरे से फार अपार्ट हैं, तो क्या होगा, जो हमारा मौसम होगा, जो हमारा वेदर होगा, वो होगा शांत और बहुत ही जेंटल, ठीक है। बहुत तेज़ तेज़ हवाएं नहीं चल रही होंगी, बहुत ही क्या बोलते हैं, सुहाना मौसम होगा। लेकिन अगर इसका अपोजिट होता है, आइसोबार दूर दूर ना होकर बहुत ज़्यादा पास हो जाते हैं, तो क्या होगा, तो आइसोबार्स जब पास पास हैं तो एयर में मतलब बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है जल्दी जल्दी, ठीक है, जिसकी वजह से हवाएं चलेंगी और जो वेदर है वो वार्म होगा। क्लियर? तो एक बार फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, आइसोबार अगर दूर दूर हैं तो जेंटल एंड काम वेदर है, ठीक है। और अगर आइसोबार बहुत ज़्यादा पास पास हैं, that means वो डिनोट कर रहे हैं great difference in air pressure, जिसकी वजह से मौसम कैसा होगा, वार्म होगा। Next point, air pressure is measured by barometer. जिस इंस्ट्रूमेंट से हम एयर प्रेशर को नापते हैं, मेजर करते हैं, उसको कहा जाता है बैरोमीटर। और बैरोमीटर दो तरह के होते हैं, एक होता है फोर्टीन्स बैरोमीटर और दूसरा होता है एनेरॉइड बैरोमीटर। क्लियर? ये आप लिख लीजिएगा।
Next point, the rate of change of atmospheric pressure between two points on the earth surface is known as the pressure gradient. अगर जो दो पॉइंट हैं, ठीक है, कोई भी अर्थ सरफेस पर कोई दो पॉइंट है, ये है पॉइंट ए और ये है पॉइंट बी, यहाँ पर जो Atmospheric Pressure है दोनों के बीच में वो चेंज हो रहा है, ठीक है, कहीं पर ज़्यादा कहीं पर कम हो रहा है। तो दो पॉइंट के बीच में जब प्रेशर कम या ज़्यादा होता है तो उसको हम कहते हैं प्रेशर ग्रेडियंट। ओके, और प्रेशर ग्रेडियंट को हम कैसे डिनोट करते हैं, अगेन जो हम पिछले पॉइंट में पढ़ चुके हैं, आइसोबार के थ्रू, या तो आइसोबार पास-पास होंगे या फिर आइसोबार दूर-दूर होंगे। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अगेन सेम चीज़ कह रहे हैं ये अभी जो हम लोग पढ़ के आए हैं, क्लोज स्पेसिंग ऑफ आइसोबार, यानी कि जब आइसोबार पास-पास होंगे तो स्ट्रॉन्ग प्रेशर ग्रेडियंट बनेगा, ठीक है। वाइल वाइड स्पेस्ड आइसोबार अगर दूर दूर होंगे तो वीक ग्रेडियंट बनेगा। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। तो ये कुछ पॉइंट हैं एयर प्रेशर के। हम अब पढ़ने वाले हैं वर्ल्ड्स के प्रेशर बेल्ट, ठीक है। डायग्राम को थोड़ा छोटा करते हैं ताकि स्क्रीन पर आसानी से फिट हो सके। दिस, तो ये क्या है, ये है डायग्राम हमारा Pressure Belts का। सबसे पहले जो चीज़ आपको नोट करनी है स्टार्टिंग में प्रेशर बेल्ट करोगे कि there are total seven Pressure Belts। कितनी हैं? सेवन Pressure Belts हैं। अब इनके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखो, मैंने आपको हमेशा ये बताया है कि, अ, जो विंड है वो मूव करती हैं high pressure to low pressure, तो इसको भी आप नोट करके रख लो एक बार इस डायग्राम को पढ़ते समय। हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड मूव करती हैं। क्लियर? फिर एक और चीज़, एक और लॉ है जो मैं आपको बताता हूँ जिसको हम कहते हैं फेरल्स लॉ। फेरल कौन थे? एक साइंटिस्ट थे, साइंटिस्ट थे और उन्होंने ये बताया था कि जो विंड है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अपने ओरिजिनल पाथ से डाइवर्ट हो जाती हैं। किस तरफ? राइट साइड में। किसने कहा था ये? ये कहा था फेरल ने, ठीक है। फेरल ने ऐसा कहा था कि जो विंड है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अपने ओरिजिनल डायरेक्शन से, अपने ओरिजिनल पाथ से डाइवर्ट हो जाती हैं, डिफ्लेक्ट हो जाती हैं towards their राइट, और सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, वो डाइवर्ट हो जाती हैं टुवर्ड्स their left. तो अब हम ये सारी चीज़ें याद रखते हैं कि फेरेल ने क्या कहा था, दूसरी चीज़ कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चलती है, तीसरी चीज़ कि टोटल सात प्रेशर बेल्ट होती हैं। और एक और चीज़ भी आप याद रखो कि जो प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में रिलेशन होता है वो होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट, ठीक है। हिंदी में कहें तो व्युत्क्रमानुपाती होता है, आपको समझ में नहीं आएगा ये, आप बस इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट समझो। इसका मतलब क्या है कि जब टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो प्रेशर कम होता है, और जब टेम्परेचर कम होता है तो प्रेशर ज़्यादा होता है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए अब हम इस डायग्राम को पढ़ते हैं, ठीक है। आपको ऊपर नॉर्थ पोल दिख रहा है, नीचे साउथ पोल है। डायग्राम को थोड़ा सा और छोटा करने की कोशिश करते हैं, यस लाइक this. तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे ज़ीरो डिग्री से। ज़ीरो डिग्री यानी कि इक्वेटर, ठीक है, हम सब इसको जानते हैं और हम इसको I T C Z के नाम से भी जानते हैं, जिसका पूरा नाम है इंटर ट्रॉपिकल, ये लिखा हुआ है यहाँ पर देख लीजिए, कन्वर्जेंस जोन, और इसको डोल्ड्रम्स भी कहा जाता है। ओके, अब आप ये देख लीजिए कि इक्वेटर पर सन रेज वर्टिकल पड़ती हैं, ठीक है। ऑलवेज आपको बचपन से पढ़ाया गया है कि जो इक्वेटर है वहाँ पर सन रेज हमेशा वर्टिकल पड़ती हैं, और वर्टिकल पड़ने की वजह से वहाँ पे टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम होता है, और टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो हम वही वाला लॉ लगाएंगे कि प्रेशर के साथ इसका रिलेशन इन्वर्स होता है, ठीक है, इन्वर्स होता है। तो इस केस में जब इक्वेटर पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो गया है, that means pressure हो गया है लो, तो यहाँ पर हम एक बार लिख लेते हैं लो प्रेशर, ठीक है। उसके अलावा आप ऊपर देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है नॉर्थ की तरफ हम जब बढ़ेंगे यहाँ से तो ये है हमारी सेकेंड प्रेशर बेल्ट। ये कौन सी है? सब ट्रॉपिकल। ये कौन सी थी? ज़ीरो डिग्री पर, इसको बोलते हैं ट्रॉपिकल लो प्रेशर बेल्ट। और इसके ऊपर की तरफ हम जाएंगे तो सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट होगी, ठीक है। यहाँ पर लिखा है हाई प्रेशर, ओके। इसको हॉर्स लैटिट्यूड भी कहा जाता है। सेम अगर हम नीचे की तरफ आते हैं सदर्न हेमिस्फीयर में तो भी हम क्या देख रहे हैं? सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट, हम इसको कहते हैं हॉर्स लैटिट्यूड। और देखिए आप, ये बीच में आपको जो डॉटेड लाइन दिख रही है ये क्या है? ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। और जो ऊपर आपको डॉटेड लाइन दिख रही है वो क्या है? Tropic of cancer. तो इसको यहाँ पर हम लिख देते हैं टी यू सी शॉर्ट में दोनों तरफ, tropic of Cancer and tropic of Capricorn, कर्क रेखा और मकर रेखा। क्लियर हो गया आपको? तो इक्वेटर लो प्रेशर बेल्ट है और इक्वेटर के दोनों तरफ सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट है। ओके, तो अब हम विंड का मूवमेंट देख लेते हैं। मैंने क्या बताया था, wind always moves from low pressure to high pressure to low pressure. तो आपने देखा कि इक्वेटर पर क्या है, लो प्रेशर है। That means हवाएं इक्वेटर की तरफ आएंगी क्योंकि इक्वेटर पर लो प्रेशर है और इक्वेटर के दोनों तरफ हाई प्रेशर है, तो ये ऑब्वियस हो जाता है कि दोनों तरफ से हवाएं किस तरफ आएंगी, इक्वेटर की तरफ आएंगी। तो आप देख रहे हो कि हवाएं इक्वेटर की तरफ आ रही हैं, दोनों तरफ से आ रही हैं, आपको दिख रहा है एरो। अब आप सोचो कि ये हवाएं सीधे सीधे क्यों नहीं आ रही हैं, ये डाइवर्ट क्यों है, ये टिल्टेड क्यों है, ठीक है। ये एकदम सीधे भी तो आ सकती थी, बट इसके पीछे फिर एक लॉ आ जाता है, फेरल्स लॉ। उन्होंने क्या बोला था, because of earth rotation क्या होता है, जो विंड है, जो हवाएं हैं, वो डिफ्लेक्ट हो जाती हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अपने राइट साइड में और सदर्न हेमिस्फीयर में अपने लेफ्ट साइड में। तो अगर आप इस वीडियो को अपने मोबाइल पर या कंप्यूटर पर देख रहे हो तो नीचे वाला जो है ना, ये वाला, ये आपको दिख जाएगा कि सदर्न हेमिस्फीयर में हवाएं अपने लेफ्ट साइड में, देखो ये लेफ्ट है, ठीक है, आप अपने हाथ से भी चेक करोगे तो आपको ये लेफ्ट मिलेगा। तो हवाएं क्या कर रही हैं, लेफ्ट साइड में डाइवर्ट हो रही हैं। ओके, ऊपर से आने वाली हवाएं क्या कर रही हैं, अपने राइट साइड में डाइवर्ट हो रही हैं। अब आपको उल्टा दिख रहा होगा, क्यों? क्योंकि आप जिस तरफ से जिस एंगल पे बैठे हो वहां से आपको समझ में नहीं आएगा। तो आप एक बार इमेजिन करो कि आप स्क्रीन के दूसरी तरफ बैठे हो तो आपको समझ में आएगा कि हवाएं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अपने राइट साइड में डाइवर्ट हो रही हैं। उधर जब आप बैठोगे तो ये होगा आपका राइट। क्लियर हो गया आपको? ओके, चलो, तो ये तो हो गई हमारी जो ट्रेड विंड्स हैं उनकी बात, इनको कहा जाता है ट्रेड विंड्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सब tropical high pressure belt के ऊपर की तरफ क्या है, सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट है, this one. और नीचे भी हम आएंगे तो हमें क्या मिलेगा, sub polar low pressure belt. Again अब आप देखो कि this one is high pressure belt, this one is high pressure belt. अब यहां से हवाएं लो प्रेशर की तरफ जाएंगी, आप देख रहे हो ये जा रही हैं, ठीक है, नीचे भी देखो आ रही हैं, हाई प्रेशर से लो प्रेशर। और अगेन हम एक बार इसको क्रॉस चेक करेंगे क्या फेरल ने जो कहा था सही कहा था। तो अब आप जब सीधी स्क्रीन पर देखोगे तो आप देखोगे कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हवाएं सीधे नहीं जा रही हैं, वो क्या कर रही हैं, वो डिफ्लेक्ट हो रही हैं अपने राइट साइड में। यहाँ पर आप आसानी से देख पा रहे हो। और अगर अगेन आप अपने आप को दूसरे साइड से देखोगे तो आप देखोगे कि सदर्न हेमिस्फीयर में हवाएं क्या हो रही हैं, अपने लेफ्ट साइड में टर्न हो रही हैं। क्लियर? इनको हम कहते हैं वेस्टर्लीज विंड, ठीक है। ये क्या थी, ये थी ट्रेड विंड्स, और ये क्या है, ये हैं वेस्टर्लीज विंड। क्लियर? अब इसको जरा रफ कर देते हैं, बहुत हौच पौच हो गया है।
तो हमने दो चीज़ें पढ़ ली हैं, trade winds and westerlies winds हमने पढ़ ली हैं। अभी हम पढ़ने वाले हैं पोलर ईस्टर्लीज को, ठीक है। अब आप देखो, हमने ये पढ़ लिया है, ये पढ़ लिया है, ये भी पढ़ लिया है, ये भी पढ़ लिया है। अभी तक हमने कितनी बेल्ट्स कवर कर ली हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब हमारे पास पोलर हाई प्रेशर बेल्ट बची हुई है, जो आप यहाँ पर देख रहे हो, पोलर हाई प्रेशर बेल्ट। अब अगेन आप वही फॉर्मूला लगाओ कि wind always moves high pressure to low pressure. तो क्या ऐसा हो रहा है? हाँ हो रहा है, आप देख सकते हो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड चल रही है, चल रही है ना, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड चल रही है। अब एक बार चेक करो, क्या फेरल ने सही कहा था? जी हाँ, सही कहा था। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हवाएँ अपने राइट साइड में टर्न हो रही हैं और सदर्न हेमिस्फीयर में जो हवाएँ हैं, जो विंड हैं, अपने लेफ्ट साइड पर टर्न हो रही हैं या फिर डिफ्लेक्ट हो रही हैं। इनको हम कहते हैं पोलर ईस्टर्लीज, ठीक है। तो आपको प्रेशर बेल्ट का ये मैकेनिज्म समझ में आ गया होगा। ये डायग्राम वैसे ही बना लेना जैसे मैंने आपको समझाया है। तो एक बार हम जरा ये देख लेते हैं कि जो ईस्टर्ली वेस्टर्ली हैं ये कैसे जाना जाता है, ठीक है। देखो, हवाओं को हम जानते हैं उन नामों से जिस रास्ते से या जिस डायरेक्शन से वो आ रही हैं, ठीक है। जैसे हम हिंदी में कहते हैं पुरवाई चल रही है, पुरवाई मतलब पूरब से आने वाली, ईस्ट से आने वाली हवा, तो ईस्टर्लीज का मतलब होता है पुरवाई, ठीक है। या फिर कहते हैं पछियाव चल रहा है गांव देहात में, पछियाव का क्या मतलब होता है? वेस्ट से आने वाली हवा, यानी कि वेस्टर्लीज। क्लियर हो रहा है? तो ईस्टर्ली और वेस्टर्ली क्या है? अगर आपको वेस्टर्लीज दिख रहा है किसी भी हवा में या किसी भी विंड में, that means वो विंड कहाँ से आ रही है? From west. अगर आपको ईस्टर्ली दिख रहा है किसी भी विंड के नाम में तो वो कहाँ से आ रही है? ईस्ट में। और इसी तरह ये जो ट्रेड विंड है ये भी क्या होती हैं? ईस्टर्ली विंड्स होती हैं, ठीक है। तो ये पूरा डायग्राम था जो कि एक्सप्लेन कर रहा था Pressure Belts के बारे में। क्लियर? अब जितना भी मैंने आपको डायग्राम में अभी एक्सप्लेन किया है ये सारी चीज़ें उसी के बारे में लिखी हुई हैं, आप यहाँ से नोट कर सकते हो। एक एक पॉइंट वही बता रहा है जो मैंने आपको बताया है, ठीक है। Sub tropical high pressure belt, ये सारे पॉइंट्स हैं जो कि आप नोट कर सकते हो, ठीक है। Circumpolar low pressure belt, total seven belts मैंने आपको बताई हैं। पोलर हाई प्रेशर बेल्ट, इसके ये सारे पॉइंट्स आप नोट कर सकते हो, ठीक है।
अब शिफ्टिंग ऑफ Pressure Belts की अगर हम बात करें तो क्या प्रेशर बेल्ट शिफ्ट होती हैं? नहीं। जो Pressure Belts के ऊपर क्लाइमेटिक कंडीशन या वेदर कंडीशन होती हैं वो शिफ्ट होती हैं। क्यों शिफ्ट होती हैं? क्योंकि जो हमारी अर्थ है वो टिल्ट है। कितना टिल्ट है? 23 एंड हाफ डिग्री, ठीक है। अब टिल्ट होने की वजह से जब ये सन के चारों तरफ घूमती है तो क्या होता है, कभी इसका एक पार्ट सूरज की तरफ होता है और दूसरा सूरज से दूर होता है, कभी दूसरा पार्ट सूरज के पास होता है और ऊपर वाला सूरज से दूर होता है। तो इसमें कंडीशन क्या बनती है, जो पार्ट या जो हेमिस्फेयर सन से दूर है वहाँ पर विंटर सीजन होता है, और जो सन के पास होता है वो क्या होता है, वो होता है हमारा समर सीजन। क्लियर? जैसे इस समय इंडिया में क्या चल रहा है, विंटर सीजन चल रहा है, समर आने वाला है, एक डेढ़ महीने में आने लगेगा, ठीक है। वसंत पंचमी के बाद से धीरे धीरे आगमन उसका शुरू हो जाएगा। तो अभी क्या है, अभी जो हमारा हेमिस्फेयर है यानी कि नॉर्थ हेमिस्फेयर है वो सन से दूर है, इसीलिए हमारे इंडिया में या आसपास की जितनी भी कंट्री हैं इंडिया के आसपास वो सब क्या हैं, विंटर सीजन को एक्सपीरियंस कर रही हैं। और जो सदर्न हेमिस्फेयर में कंट्रीज़ हैं, for example New Zealand and Australia, वो क्या कर रही हैं, वो समर एक्सपीरियंस कर रही हैं इस समय पर। क्लियर है आपको? तो शिफ्टिंग ऑफ Pressure Belts क्या है, बेसिकली बेल्ट्स शिफ्ट नहीं होती हैं, बेल्ट्स वाली जो कंडीशंस हैं वो शिफ्ट होती हैं because of tilt of the earth, जिसकी वजह से सन की पोजीशन हमें चेंज होती हुई दिखती है, ठीक है। On twenty first June when the sun is overhead on the Tropic of Cancer, the pressure belt shift 15 degree northward. 21 जून को क्या होता है, जो प्रेशर बेल्ट होती है वो 5 डिग्री नॉर्थवर्ड शिफ्ट हो जाती है, ठीक है। तो जो 0 डिग्री एक्चुअल में 0 डिग्री है वो 21 जून को क्या कहाँ चला जाता है, जो 5 डिग्री है वो हो जाता है 0 डिग्री, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको? यहाँ पर क्या हो रहा है, 5 डिग्री, अभी भी 5 डिग्री लैटिट्यूड है, बट वहाँ की जो कंडीशन है वो 0 डिग्री वाली हो जाती है। क्यों हो जाती हैं? क्योंकि सन उस तरफ वर्टिकल हो जाता है, ओवरहेड हो जाता है। तो 21 जून को क्या होता है, 5 डिग्री नॉर्थवर्ड शिफ्ट हो जाती है। और वहीं 22 दिसंबर को अगर हम देखते हैं तो क्या होता है, सन वर्टिकल ओवरहेड होता है कहाँ पर, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पर, जहाँ पर जो, अ, प्रेशर बेल्ट है वो 5 डिग्री साउथवर्ड, यानी कि जो अभी 0 डिग्री से 5 डिग्री ऊपर की तरफ शिफ्ट हुआ था वो 0 डिग्री से 5 डिग्री नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाता है। क्लियर? और इसी को हम कहते हैं shifting of pressure belt. Basically क्या हो रहा है, सूरज की जो लाइट है, सूरज की जो रोशनी है, रेज है, वो वर्टिकल हो रही है, कभी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर, कभी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पर, जिसकी वजह से जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो चेंज हो जाती है। क्लियर? तो इसको रफ कर देते हैं पहले, फिर आगे बढ़ते हैं।
21 मार्च एंड 23 सितंबर, जहाँ पर क्या होता है, दो डेट्स हैं याद कर लीजिए, twenty first March and twenty third September, जब सूरज इक्वेटर के ऊपर वर्टिकल चमक रहा होता है, उस समय सारी चीज़ें एकदम बैलेंस्ड कंडीशन में होती हैं। अर्थ का ज़ीरो डिग्री वही है जहाँ है, कुछ भी शिफ्टेड नहीं है, किसी भी तरह का प्रेशर बेल्ट में शिफ्ट हमको देखने के लिए नहीं मिलता है। क्लियर? कब? 21 मार्च और 23 सितंबर को दोनों ही हेमिस्फीयर में एक बराबर दिन और एक बराबर रातें होती हैं। ठीक है, और जो प्रेशर बेल्ट की शिफ्टिंग है उसकी वजह से ही सीजनल चेंज आता है। जो मैंने आपको बताया था ना ऊपर कि 21 जून को पाँच व-, पाँच डिग्री नॉर्थवर्ड शिफ्ट होने का मतलब क्या है कि नॉर्थ हेमिस्फीयर में गर्मी बढ़ रही है, और 22 दिसंबर को साउथवर्ड शिफ्ट होने का मतलब क्या है कि साउथ हेमिस्फीयर में गर्मी बढ़ रही है और नॉर्थ में विंटर आ रहा है। क्लियर? आगे बढ़े, चलिए अब हम बात करेंगे विंड्स की। Horizontal movement of air is called wind. अब देखिए, एयर की बात हमने की थी, एयर का मतलब mixture of gases, air is everywhere, वो कहीं भी हो सकती है, लेकिन जब उस एयर में प्रेशर की वजह से या किसी भी एक्सटर्नल, अ, डिस्टर्बेंस की वजह से मूवमेंट क्रिएट होता है, कैसा मूवमेंट? हॉरिजॉन्टल मूवमेंट क्रिएट होता है, तो उसे हम कहते हैं wind. Wind always blow from high pressure to low pressure, मैं आपको बताता आ रहा हूँ शुरू से ही, ठीक है। तो ये तो हो गई बात विंड की, लेकिन जब यही मूवमेंट हॉरिजॉन्टल नहीं होकर वर्टिकल होता है तो इसको हम कहते हैं एयर करंट। क्लियर? आगे बढ़ें। अब कई सारे फैक्टर हैं जो कि विंड की डायरेक्शन और स्पीड इन दोनों को इफेक्ट करते हैं, तो हम देखेंगे वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि भाई हवाओं को इफेक्ट कर रहे हैं, उनकी स्पीड को इफेक्ट कर रहे हैं, उनके डायरेक्शन को इफेक्ट कर रहे हैं। सबसे पहला आता है हमारा टेम्परेचर। अब मैंने आपको बताया अभी कि टेम्परेचर और प्रेशर में इन्वर्स रिलेशन होता है और प्रेशर ग्रेडियंट की वजह से हवाओं में मूवमेंट होता है। तो जाहिर सी बात है, आप समझ लो कि दो जगह है, एक जगह ए और दूसरा स्टेशन है बी। यहाँ पर है हाई प्रेशर, यहाँ पर है लो प्रेशर। क्लियर? अब प्रेशर और प्रेशर में अंतर, हाई और लो में अंतर क्यों है? क्योंकि यहाँ पर क्या है, लो टेम्परेचर, और यहाँ पर क्या है, हाई टेम्परेचर। अब देखो ना inverse relation, low temperature high pressure, low pressure high temperature. अब इस केस में क्या होगा, हवाएँ चलेंगी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ। ठीक है, क्लियर?
तो टेम्परेचर की वजह से आपने देखा, क्योंकि जब टेम्परेचर चेंज होगा तो प्रेशर में आपको डिस्टर्बेंस देखने के लिए मिलेगा, प्रेशर वेरी करेगा स्टेशन वन टू स्टेशन टू या एनी अदर स्टेशन, जिसकी वजह से high pressure to low pressure हवाओं में मूवमेंट स्टार्ट हो जाएगा, जिसको हम कहेंगे विंड। क्लियर? उसके बाद कोरियोलिस इफेक्ट। कोरियोलिस इफेक्ट क्या है, जो मैंने आपको बताया था कि जो विंड्स हैं वो डिफ्लेक्ट हो जाती हैं, they get deflected. कहाँ डिफ्लेक्ट होती हैं? They are right in northern hemisphere and they are left in southern hemisphere. तो डायरेक्शन को इफेक्ट करने वाला कौन सा फैक्टर है? Coriolis effect. Clear? Altitude, the atmospheric pressure decreases. जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाते हैं, जो प्रेशर है एटमॉस्फेयर का वो क्या होता है? डिक्रीज हो जाता है। The atmospheric pressure decreases with the increase in altitude. अब एयर क्या है? एयर कंप्रेसिबल है। अब जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं वैसे वैसे ग्रेविटी क्या करती है? जो एयर मॉलिक्यूल्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है, पुल करती है, जिसकी वजह से जो नीचे स्तर पर सबसे लोवेस्ट लेवल पर एयर की लेयर है वो क्या हो जाती है? वो हो जाती है डेंस। ठीक है, और डेंसिटी की वजह से ही बहुत ज़्यादा वेट बढ़ जाता है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था किसी भी यूनिट ऑफ एरिया पे कितना हवा का वज़न है, कितना वेट हवा डाल रही है, उसको हम कहते हैं एयर प्रेशर। तो मैंने आपको क्या बताया, जो ग्रेविटी है वो एयर के मॉलिक्यूल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है, जिसकी तरह, जिसकी वजह से बहुत सारे मॉलिक्यूल आते हैं और एक डेंस एयर लेयर बनाते हैं, और उस डेंसिटी की वजह से ज़्यादा वेट पड़ता है on the surface of the earth, जिसको हम कहते हैं Atmospheric Pressure. ठीक है, आगे बढ़ें। अगला आता है हमारा रोटेशन ऑफ द अर्थ। अब रोटेशन ऑफ द अर्थ की वजह से क्या होता है, देख लो भाई। रोटेशन ऑफ की, अ, रोटेशन ऑफ द अर्थ की वजह से जो हमारे प-, अ, इक्वेटर है ना, इक्वेटर बाहर की तरफ पुश होते हैं। ठीक है, the rotation of the earth causes the air at the poles to be pushed away towards the equator. In the theory should have been accumulated. ठीक है, sorry, the rotation of the earth causes the air at the poles to be pushed away. जो पोल्स पर हवा है वो दूर की तरफ जाती है टुवर्ड्स the equator. अब इस थ्योरी के हिसाब से क्या होना चाहिए? Air should have been accumulated at the equator. हवा को इक्वेटर के पास इकट्ठा हो जाना चाहिए, कलेक्ट हो जाना चाहिए, बट इक्वेटर पर सन रेज वर्टिकल हैं। अब वर्टिकल सन रेज का मतलब हाई टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर का मतलब लो प्रेशर, और वहाँ पर क्या होता है, क्योंकि वहाँ पर हीट ज़्यादा है तो हवा गर्म होती है और ऊपर की तरफ चली जाती है, और जो एक्यूमुलेशन ऑफ एयर है वो नहीं हो पाता है।
Clear? On the contrary the air gets heated at the equator, get warmer and rises, creating a low pressure area. हवा क्या होती है? गर्म होती है, ऊपर चली जाती है। अब जब सारी हवा ऊपर ही चली गई है, किसी भी तरह का प्रेशर ही नहीं आ रहा है अर्थ सरफेस पर, तो वहाँ पर क्या होगा? लो प्रेशर एरिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। टाइप्स ऑफ विंड्स की अगर हम बात करें तो कई तरह की विंड्स यहाँ पर हमें देखने के लिए मिल जाती हैं। कौन कौन से विंड्स हैं? परमानेंट विंड्स, जिनके बारे में हमने अभी ऊपर बात की थी। ट्रेड विंड बात की थी ना हमने, zero to thirty degree, okay, तो ये ट्रेड विंड की बात हो गई। उसके बाद ये तीन पॉइंट्स हैं जो आप नोट कर लीजिएगा, ये वही पॉइंट है जो मैंने आपको ऊपर डायग्राम में अभी बताए थे। सेकेंड वेस्टर्लीज, वेस्टर्लीज के बारे में भी हमने अभी बात की थी, ठीक है। ये कहाँ से कहाँ तक चलती हैं? Thirty to sixty degree north and south also, ठीक है। इसके भी थ्री पॉइंट्स हैं, ये आप नोट कर लीजिएगा। देखो डायग्राम से पढ़ने का यही एक फ़ायदा होता है कि हमें बार बार थ्योरी को नहीं देखना होता है। अगर आपने एक बार डायग्राम को समझ लिया है तो that means आप उस डायग्राम से ही पॉइंट्स क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। इस लेवल पे आके आपके अंदर ये एबिलिटी होनी चाहिए कि आपने डायग्राम से पढ़ा है और आप उसको एक्सप्लेन कर, एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है, उसको रिटर्न फॉर्म में दे सकते हो, पॉइंट बना सकते हो उससे। तो अब देखो कितना इजी है। अगर मैंने आपको वो डायग्राम नहीं बताया होता तो ये सारी चीज़ें मुझे आपको लाइन बाई लाइन एक्सप्लेन करनी होती, बट अगर आपने उस डायग्राम को सही से समझ लिया है, नहीं समझा है तो आप अगेन थोड़ा सा वीडियो को बैक करो, रिवर्स करो और अगेन आप उसको समझ सकते हो। अगर आपने उसको समझ लिया है तो हमें ये सारे पॉइंट्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर? पोलर ईस्टर्लीज हमने बात की थी, पोल पर हवाएं चलती हैं, उनके बारे में भी तीन पॉइंट है, sixty to ninety degree north and south, ये आप नोट कर लीजिएगा। अब हम बात करेंगे पीरियोडिक विंड्स की। देखो पीरियोडिक विंड्स क्या होती हैं, जो किसी साल के किसी एक महीने में या कोई भी फिक्स टाइम ड्यूरेशन हो सकता है उस समय पर चलती हैं, उनको हम क्या कहते हैं? Periodic wind. फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मानसून विंड ले लीजिए। मानसून विंड इंडिया में कब चलती है? जून से सितंबर के बीच में चलती है, ठीक है। या फिर लैंड एंड सी ब्रीज, अब यहाँ पर क्या लिखा है हम उसको नहीं पढ़ेंगे, हम अगेन क्या करेंगे, हम डायग्राम पे चलेंगे। डायग्राम को थोड़ा सा छोटा करते हैं ताकि एडजस्ट कर सकें। अब देखो यहाँ पर क्या है, land is bad conductor of heat. Clear? जो ज़मीन है, जो लैंड है, वो सॉलिड है, वो क्या है, वो एक बैड कंडक्टर है, बट गुड रेडिएटर है, वो रेडिएट अच्छा करता है हीट को। क्लियर? तो उस केस में क्या होता है, यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर ये दिन का समय है, दिन में क्या हो रहा है, यहाँ पर हीट पड़ रही है, हीट पड़ने की वजह से जो लैंड है वो गर्म हो रहा है, हवा जो है वो गर्म हो रही है और हवा ऊपर उठ रही है। अब आप यहाँ पे फिर से वही फॉर्मूला अप्लाई करो कि टेम्परेचर और प्रेशर में क्या होता है, इन्वर्स रिलेशन। अब आप यहाँ पर देख रहे हो ना कि हीट ज़्यादा हो रही है, यहाँ पे क्या हो रहा है, हाई टेम्परेचर, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, लो प्रेशर। वार्म एयर ऊपर की तरफ जा रही है, प्रेशर है ही नहीं क्योंकि हवा तो ऊपर चली गई। अब क्या है कि जब हवा ऊपर चली गई तो नीचे का एरिया तो खाली हो गया। यहाँ पर क्या है, जो पानी है वो थोड़ा देर से गर्म होता है, तो ये अभी गर्म नहीं हुआ है, ये ठंडा है। अब ठंडा यानी कि लो टेम्परेचर, तो लो टेम्परेचर की वजह से प्रेशर कैसा है, हाई। हवा कहाँ से कहाँ चलेगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर, जो कि चल रही है, आपको दिख रही है। ठीक है, देखो कितना ईजी है। वहीं हम वापस इस तरफ आते हैं। अब लैंड क्या है, वो रेडिएट बहुत जल्दी करता है, तो लैंड ने रात होते ही सारी हीट को रेडिएट कर दिया। ठीक है, अब क्या हो गया, ये कूल हो गया, यहाँ का टेम्परेचर कैसा हो गया, लो, प्रेशर कैसा हो गया, हाई। और जो सी है जो कि धीरे धीरे गर्म हो रहा था, तो अब वो जाकर प्रॉपर गर्म हो पाया है। ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है high temperature and low pressure. Again हवा कहाँ से कहाँ की तरफ चलेगी, high pressure to low pressure. ठीक है, जो कि चल रही है एज you can see. तो अब मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि हवाओं को हम नाम क्या देते हैं, हवाओं का नामकरण कैसे करते हैं कि वो किस डायरेक्शन से आ रही हैं। क्लियर? तो अब देखो, दिन के समय में हवा सी की तरफ से आ रही है, इसीलिए हम जो डे है वहाँ पर कौन सी ब्रीज चल रही है, सी ब्रीज। ठीक है, क्लियर? नाइट के समय में विंड कहाँ से कहाँ जा रही है, लैंड टू सी, तो इसको हम क्या कहेंगे, लैंड ब्रीज। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, आप चाहो तो नोट्स बना सकते हो, यहाँ ऊपर लिखा हुआ है सारी चीज़ें। Clear? Now jet stream, jet stream है क्या basically? Jet stream are wind which blow horizontally from west to east. Horizontally west to east move करती हैं, high speed near the tropopause. ठीक है, ट्रोपोपॉज क्या कह, कहाँ पर होता है, जहाँ पर स्ट्रेटोस्फेयर शुरू होने वाला होता है और ट्रोपोस्फेयर खत्म होता है, तो उन दोनों के बीच का जो एरिया है, जो ट्रांजिशन जोन है, उसको हम कहते हैं ट्रोपोपॉज। ठीक है, और ट्रोपोपॉज के ऊपर स्ट्रेटोस्फेयर है। तो जेट स्ट्रीम एक हॉरिजॉन्टली मूव करने वाली विंड है जो कि वेस्ट टू ईस्ट मूव करती है हाई स्पीड से, कहाँ पर, ट्रोपोपॉज में एंड स्ट्रेटोस्फेयर में।
ये एक हाई स्पीड विंड है और ये इन्फ्लुएंस करती है, इफेक्ट करती है किसी भी जगह को, किसी भी लोकेशन को जिसके ऊपर ये ब्लो कर रही होती है। Influence the weather and climatic condition of the region over which they blow. मान लो कि इंडिया के ऊपर जेट स्ट्रीम ब्लो कर रही है तो यहाँ के मौसम को इफेक्ट करेगी, या किसी भी और कंट्री के ऊपर जेट स्ट्रीम ब्लो कर रही है तो ये वहाँ के वेदर और क्लाइमेट को इफेक्ट करेगी। Clear? There are two type of jet stream which blow at a tropical belt of 300 north latitude, the westerly jet stream and the easterly jet stream. कितनी होती है? दो, एक वेस्टर्ली एक ईस्टर्ली। अब देखो अगेन वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम मतलब जो वेस्ट से आ रही है, ठीक है, फ्रॉम वेस्ट, और ईस्टर्ली मतलब फ्रॉम ईस्ट। नाम कैसे दिए जाते हैं मैं बार बार आपको बता दे रहा हूँ। Next, a branch of westerly jet stream bring moderate to heavy rainfall followed by cold waves in the Indian subcontinent. जो वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम है वो विंटर सीजन में इंडिया में थोड़ी बहुत बारिश लेकर आती है, मॉडरेट बारिश हो सकती है या कभी-कभी हैवी भी हो जाती है, ठीक है। Next point, the easterly jet stream also help the monsoon wind. जो ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम है वो मॉनसून विंड को हेल्प करती है to blow into the greater part of India, जो कि जून से सितंबर के बीच में बारिश होती है ना, जिसको हम कहते हैं मॉनसून। तो दोनों ही वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम इंडिया में कोल्ड वेव्स के समय हल्की फुल्की रेनफॉल या हैवी रेनफॉल करवा सकती है, और जो ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम है वो मॉनसून के लिए हेल्प करती है, ठीक है। तो this is all about this chapter atmospheric pressure, ठीक है। मैंने बहुत ही शॉर्ट में समझाने की कोशिश की है, डायग्राम का यूज़ करने से मुझे बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करना पड़ा है। आपका काम यह है कि आप डायग्राम को अच्छे से समझ जाओ तो आप ये नीचे जितने भी यहाँ पर ये पॉइंट्स लिखे हुए हैं इन सबको आप समझ जाओगे और आप इसको बिना पढ़े भी लिख सकते हो। मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप बिना पढ़े ही लिखो, आप देख कर लिख सकते हो क्योंकि मैंने यहाँ पर दिए हुए हैं। बट ये diagram land breeze sea breeze का डायग्राम उसको आप प्रॉपरली समझ लोगे तो क्या होगा, तो आप आसानी से ये सारी चीज़ें, ये सारे पॉइंट्स पढ़ पाओगे। तो आपका थोड़ा सा बर्डन कम हो जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं लगेगा। ये एक फ़ायदा है ज्योग्राफी में डायग्राम के थ्रू या मैप के थ्रू पढ़ने का। क्लियर? तो ये चैप्टर हमारा यहीं पर ख़त्म होता है। आगे हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक और किसी और चैप्टर के बारे में बात करेंगे। आप इसके नोट्स बनाओ, घर पर हो, पढ़ते लिखते रहो, मज़े करते रहो, हेल्दी रहो। मिलता हूँ मैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.